दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. कर्नाटक के चुनाव के सिर्फ सात दिन बचे हैं और इस वक्त जितनी पॉलिटिकल पार्टीज वहां हैं, खासकर तीन पॉलिटिकल पार्टीज सबसे आगे हैं, कांग्रेस पार्टी, बीजेपी और जेडीएस। बीजेपी वहां पर सत्ताधारी पार्टी है, कांग्रेस मुख्य विपक्षी दल है और रीजनल पार्टी के तौर पे जेडीएस बहुत बड़ी पार्टी है जिसके नेता, सबसे बड़े जो नेता हैं, संस्थापक भारत के प्रधानमंत्री रह चुके हैं एच डी देवगौड़ा साहब। तो ये तीनों पार्टियों का स्टेक है वहां पर और भरपूर कोशिश हो रही है कि कैसे कर्नाटक के मतदाताओं को वे रिझा सकें। लेकिन दोस्तों, जो देश की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी इस समय है, भारतीय जनता पार्टी, वो इस चुनाव प्रचार को उसने जिस लेवल पर ला दिया है वो हैरतअंगेज है। शुरू में दावा किया गया था कि विकास पर चुनाव लड़ेगी बीजेपी, वो मुंबई सरकार के उपलब्धियों पर चुनाव लड़ेगी, वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की कल्याणकारी जो योजनाएं हैं, अनाज से लेकर के और तमाम जो स्कीम्स हैं जो गरीब जनता के लिए उपलब्ध कराई जाती हैं, इन पर चुनाव लड़ेगी, यही कहा जा रहा था। मेरे पास इंटरव्यूज हैं जो अखबारों में छपे हुए हैं और तमाम बड़े नेताओं ने पार्टी के यही कहा था। लेकिन दोस्तों, जैसे ही चुनाव आखिरी दौर में पहुंचा है और जिस तरह से परेशानियां, चुनौतियां ज्यादा विकराल नजर आ रही हैं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को, वे फिर उत्तर प्रदेश, बिहार की तरह या बंगाल की तरह भी जो हथकंडे अख्तियार करते रहे हैं बड़े नेता बीजेपी के या इवन मझोले नेता, कार्यकर्ता स्थानीय स्तर के सभी, वे उसी एजेंडे पर आ गए हैं। और वो एजेंडा क्या है? चुनाव में सांप्रदायिक, धार्मिक और संकीर्ण आधारों पर उठाए जाने वाले मसलों को एक तरह से सबसे ऊपर कर देना। अब एनआरसी का मुद्दा मैनिफेस्टो में जोड़ दिया गया भारतीय जनता पार्टी के, जो इतना कंट्रोवर्शियल है, कंट्रोवर्शियल है कि पूरे देश में उसको लेकर एक साफ-साफ विभाजन है। और केवल संप्रदायों में विभाजन नहीं है, राजनीतिक दलों में विभाजन है, समाज के अंदर विभाजन है। हर धर्म, हर समुदाय के लोग जो हैं उस पर आपस में ही बंटे हुए हैं। एक डेमोक्रेटिक डिवीजन है जिसमें बहुत सारे लोग कहते हैं, जो लोकतंत्र को पसंद करने वाले लोग हैं, कि ये अनडेमोक्रेटिक है, ये ऑटोक्रेटिक इसके पीछे सोच है, मिजाज गलत है। इसी तरह से अब वो समान नागरिक संहिता को उन्होंने मैनिफेस्टो में रखा है बीजेपी ने, और वो कहते हैं कि भाई ये तो संवैधानिक है, उनका कहना है। और वो बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो वो ये कह रहे हैं कि संविधान के दायरे में आता है, लेकिन संविधान के दायरे में केवल आर्टिकल 44 नहीं आती, 39 भी आती है। और 39 के बारे में भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल खामोश है। अब मैं आपको दोस्तों बताऊं कि समान नागरिक संहिता जिसकी बात बीजेपी बार-बार करती है और पूरे देश के लिए करती है, जो संविधान के 44 में है, नीति निर्देशक सिद्धांतों में है, इसे लागू करने की तो बात करती है, लेकिन आर्टिकल 39 जो उसी संविधान का हिस्सा है और बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है, जिसके कई सब क्लॉज हैं, उन पर वो गोल कभी उसकी चर्चा नहीं करती, जबकि वो ज्यादा व्यापक दायरा उसका है। और आर्टिकल 39 साफ कहता है कि सबको लाइवलीहुड का समान अवसर चाहिए, संहिता ही नहीं अवसर चाहिए। मैटेरियल रिसोर्सेज पर समाज का आधिपत्य इस प्रकार हो कि वितरण में समानता रहे, वितरण में असमानता न हो। अगर इसकी व्याख्या करें इसके और सब क्लॉजेज की, तो भयानक जो निजीकरण और विनिवेशीकरण का ये जो पूरा दौर चल रहा है, इसको खारिज करना पड़ेगा, समानता लानी पड़ेगी समाज में, जो हमारे संविधान की उद्देशिका में कहा गया है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी को उससे मतलब नहीं है। और सभी जानते हैं कि ये जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं ये सजेस्टिव हैं, you know, ये सलाह दी गई है, फंडामेंटल राइट के हिस्सा नहीं है, लेकिन उसको सबसे अहम बनाया जा रहा है। और कांग्रेस पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में बहुत सारे मसले उठाए हैं, उसमें एक मसला ये भी उठाया है कि पीएफआई जो एक बहुत विवादास्पद संगठन है, वो और बजरंग दल जैसे संगठनों को वो बैन करेंगे। उनको उनकी जो हेट स्पीचेस की हिस्ट्री है पूरी, उनकी जो हिंसा और किलिंग्स की जो हिस्ट्री है, उसके मद्देनज़र इनको हम किसी कीमत पर टॉलरेट नहीं करेंगे, इनको बैन करेंगे, ये उन्होंने कह दिया है। अब सवाल इस बात का है कि इसको भारतीय जनता पार्टी ने बहुत बड़ा मुद्दा बनाने की कोशिश की है इस चुनाव में। क्यों? क्योंकि ये पोलराइज करने का एक तरीका हो सकता है, जैसा यूपी, बिहार और बंगाल के चुनाव में हम देख चुके हैं। बहुत सारे इश्यूज को भारतीय जनता पार्टी इसलिए उठाती है कि उस पर जनता को उसके जो वास्तविक सवाल हैं उससे हटाया जा सके और उसी मुद्दे पर उनके संकीर्ण जो उनके अंदर अगर कहीं से भी विचार हैं तो उसको भड़काया जा सके। लोगों को विकास के, प्रगति के, पढ़ाई लिखाई के, हेल्थ के इशू पर न केंद्रित होने दिया जाए, उनको धर्म, संप्रदाय के और जात बिरादरी के इश्यूज पर ला दिया जाए। ये कोशिश पूरी की पूरी चल रही है। अब सवाल इस बात का है दोस्तों कि इसमें भारतीय जनता पार्टी कितना सफल होती है, कितना उसको कामयाबी मिलती है, कितनी नहीं मिलती है, ये अगले चार पांच दिनों में दिखाई पड़ जाएगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का सारा दारोमदार इस समय ऐसा लगता है कि इसी तरह के इश्यूज पर है और वो मैं समझता हूं कि देश के लोकतंत्र के लिए बेहद खतरनाक है। और यकीनन भारत के निर्वाचन आयोग को इस पर कड़ी नजर रखनी चाहिए थी, इस पर बाकायदे तत्काल कड़ी चेतावनी देनी चाहिए थी पार्टियों को, लेकिन भारत का निर्वाचन आयोग बिल्कुल खामोश है कि इस तरह के सांप्रदायिक ध्रुवीकरण के मुद्दे उठाए क्यों जा रहे हैं, आखिर क्यों लोगों को इस आधार पर मोबिलाइज किया जा रहा है कि वो किस जाति के, किस बिरादरी के या किस धर्म या संप्रदाय के मानने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, इन तमाम कोलाहल के बीच कुछ संजीदा आवाजें भी हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि संजीदा आवाजें आ, आ, केवल कुछ एक पार्टी में है। जैसे मैं अभी देख रहा था आ, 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 ये ये आ, देश के गृह मंत्री अमित शाह जी का इंटरव्यू है और टाइम्स ऑफ इंडिया में उन्होंने दावा किया है एक पेज के लंबे इंटरव्यू में कि हमने यानी हमारी पार्टी ने पूरे देश में, कर्नाटक सहित पूरे देश में हमने जात बिरादरी और तमाम तरह के और जो आधार हो सकते हैं उसके अलावा वोटर्स की एक नई कैटेगरी भी बनाई है और वो कैटेगरी वो है जो नरेंद्र मोदी जी की सरकार के कल्याणकारी योजनाओं या स्कीम्स के लाभार्थी हैं। तो लाभार्थियों का एक वोट बैंक हमने बनाया है, एक वोटर बनाया है, इसलिए इसको कोई मीडिया के लोग ध्यान नहीं देते, ये बात वो इंटरव्यू में कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ दोस्तों, कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस पार्टी ने इसी मुद्दे पर कि डिस्ट्रीब्यूशन जो हो रहा है वहां पर स्कीम्स के तहत लोगों को, उसमें भयानक लूट मची हुई है, भयानक कमीशन खोरी है। उन्होंने पूरी सरकार को 40% कमीशन की सरकार बताया और 40% कमीशन की सरकार ये बोम्मई सरकार के लिए एक तरह से प्रतीक चिन्ह बन गया। पूरे कर्नाटक में आप जहां भी जाइए, मेरी जितने लोगों से बात हो रही है कर्नाटक के, वहां के लोगों से या बाहर से गए हुए जो कवर करने वाले पत्रकार हैं उनसे, सब लोग कहते हैं कि 40% कमीशन की सरकार का नारा पूरे कर्नाटक में गूंज रहा है। अब इसका कितना असर पड़ेगा चुनाव में ये भी दे-, देखना होगा और ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। इसके अलावा दोस्तों, वो लोग कह रहे हैं कि विकास का जो पूरा का पूरा मॉडल है भारतीय जनता पार्टी का, वो बिल्कुल टेढ़ा है, वो सीधा नहीं है, कुछ ही समुदायों तक सीमित है और अन्य समुदायों को बिल्कुल नजरअंदाज किया जा रहा है। दोस्तों, कर्नाटक हमारे उत्तर भारत के हिंदी क्षेत्र के जो कई स्टेट्स हैं उनसे काफ़ी अलग है। एक तो वहाँ पढ़ाई लिखाई का लेवल बहुत आगे है, यानी शिक्षा का स्तर ज़्यादा है, तो लोग बेहतर रोजगार चाहते हैं। वो ऐसा नहीं है कि किसी भी तरह की रोजगार में उनको ढकेल दीजिए, किसी भी तरह का उनको भत्ता दे करके या उनको फुसला करके या कहिए कि आपको हम ये दे देंगे, वो दे देंगे, अनाज दे देंगे। जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो बीकॉम हैं, जो एमएससी हैं, जो कंप्यूटर साइंस से पढ़े हुए हैं, वो एक बेहतर परफॉर्मेंस उन्होंने जो अपने अपने पढ़ाई लिखाई में दर्ज किया वो अच्छी नौकरी चाहते हैं, लेकिन रोजगार के स्तर पर मुंबई सरकार का जो रिकॉर्ड है वो आंकड़ों में भी, स्वयं अपने आंकड़ों में भी अगर देखा जाए तो बहुत ही बुरा है। और ये पहलू रोजगार का मैं समझता हूं कि इसको कांग्रेस और जेडीएस दोनों भुनाने की कोशिश कर रहे हैं और इसमें उनको एक हद तक कामयाबी भी मिल रही है। नौजवान जो कर्नाटक का है, आमतौर पे बंगाल में देखा गया, बिहार में देखा गया, उत्तर प्रदेश में भी देखा गया कि नौजवानों का एक हिस्सा बीजेपी के साथ चला जाता है, नरेंद्र मोदी जी के नाम पर या अन्य तमाम तरह के उनके जो हथकंडे हैं या तमाम तरह के जो नारे हैं, तमाम तरह के उनके लोक लुभावन जो, आ, जो पहलू हैं उनके, उनके एजेंडे उस पर चला जाता है। लेकिन कर्नाटक में नौजवानों का हिस्सा, बहुत बड़ा हिस्सा बीजेपी के मुखालफत में है। ये एक बड़ी अजीब बात है जो कि कर्नाटक के चुनाव में क्या रंग खिलाएगी, क्या गुल खिलाएगी, ये देखना बाकी है। और दोस्तों, इसके अलावा जो कांग्रेस एक बड़ा पहलू उठा रही है वो ये है सोशल जस्टिस का। और कांग्रेस पार्टी ने इसके पहले शायद ही कभी इतने शिद्दत से सोशल जस्टिस का मसला उठाया हो कभी, जितना वो कर्नाटक के इस चुनाव में उठा रही है। और उसका कहना है कि वो न केवल सोशल जस्टिस की बातें कागज पे कह रही है, नारे में कह रही है, मैनिफेस्टो में कह रही है, बल्कि उसको अमली जामा पहनाने के लिए कटिबद्ध है। और कांग्रेस पार्टी के रायपुर के राष्ट्रीय अधिवेशन में इसका फैसला भी वो कर चुकी है। तो उनका कहना है कि न केवल एफर्मेटिव एक्शन को हम बढ़ाएंगे, उनका कहना है कि हम आरक्षण का दायरा जो है तमिलनाडु की तरह बढ़ा देंगे और हम इसको 75% तक भी ले जा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत हमारे स्टेट में नहीं होगी। इससे ये पहलू उठा रहे हैं और बीजेपी इस पर चारों खाने चित्त है। बीजेपी की एक तरह से बीजेपी के बड़े-बड़े नेताओं की घिघी बंध जा रही है जब कांग्रेस के बड़े नेता सोशल जस्टिस की बातें उठा रहे हैं। और शायद इसीलिए सोशल जस्टिस की बातों के कारण ही भयभीत होकर वो विग-, जो, जो विघटन वाली बातें, विभाजन वाली बातें, संकीर्णता के आधार पर लोगों को पोलराइज करने की वाली बातें, ये उठाने की प्राथमिकता उसमें अपना रहे हैं। कर्नाटक में जिस तरह अलग-अलग क्षेत्र हैं और उन क्षेत्रों की अलग-अलग बुनावट है, अलग-अलग सं-, अलग-अलग मिजाज भी लोगों का है, वैसे ही समाज के स्तर पर भी अ, वहाँ अलग-अलग जो, आ, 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 जो सामाजिक संरचनाएं हैं उनकी अलग-अलग राजनीतिक प्राथमिकताएं रही हैं। अब इस बार के चुनाव में क्या होगा ये देखना बहुत ही दिलचस्प होगा। लेकिन एक बात इसके पहले मैं बता दूं कि कर्नाटक एक ऐसा स्टेट है जहां स्टेट और सेंटर दोनों के लिए मतदाताओं की जो वरीयता और प्राथमिकता और प्रेफरेंस जिसको अंग्रेजी में कहते हैं वो काफ़ी अलग-अलग देखा गया है। कभी वो राज्य में किसी भी सरकार अपनी पसंद की सरकार चुनते हैं जो किसी अन्य पार्टी की होती है, लेकिन केंद्र में वो किसी अन्य पार्टी की सरकार को एक महीने के बाद होने वाले चुनाव में ही या एक साल के बाद होने वाले चुनाव में वो तय कर लेते हैं। तो ऐसा भी हुआ है।
और अनेक बार हुआ है, एक बार नहीं हुआ है। तो एक कर्नाटक की ये विशेषता है कि सेंटर और स्टेट के बीच में हमेशा एकरूपता वहाँ नहीं रहती है प्रीफरेंस के मामले में। तो इस मुतल्लिक अगर देखा जाए तो कर्नाटक में जो प्रमुख जो सामाजिक संरचनाएं हैं या सम, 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 समुदाय हैं, उसमें लिंगायत काफ़ी बड़ा समाज है और बहुत वोकल है, वो बहुत मुखर है, प्रभावी भी है। दूसरा जो वोकलिंगा है, जो आ, आ, मैं समझता हूँ कि ये दूसरे नंबर पर बहुत महत्वपूर्ण एक समाज है और उसका भी काफ़ी कृषि क्षेत्र में दबदबा है। इसके अलावा ओबीसी का एक विशाल समाज है, विशाल समुदाय है। इसके अलावा दलित और मुसलमान, ये प्रमुख वहाँ के सामाजिक समूह हैं। अगर इसमें देखा जाए तो लिंगायतों का जो एक प्रेफरेंस पहले रहा भारतीय जनता पार्टी, इसमें कोई दो राय नहीं है, और येदियुरप्पा ने उसको और ज़्यादा प्रौढ़ किया, उसको और ज़्यादा उसका सुदृढ़ीकरण किया। लेकिन येदियुरप्पा का जो फैक्टर है इस चुनाव में बहुत अहम है। वो फ्रे से बाहर हैं, वो चुनाव न लड़ रहे हैं और न ही वो सच पूछिए तो शुरू में कहा गया कि वो चुनाव लड़ेंगे नहीं, चुनाव लड़ाएंगे, लेकिन वो चुनाव लड़ाते भी नहीं नजर आ रहे हैं। यकीनन उनके पुत्र जो हैं चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं येदियुरप्पा पहले की तरह प्रसन्नचित्त होकर के काम इस चुनाव में नहीं कर रहे हैं। उनकी तरफ से उनके समर्थक दावा जरूर कर रहे हैं, लेकिन वो अंदर से कहीं ना कहीं दिखाई पड़ रहे हैं कि वो शिथिल हैं। और लिंगायतों का एक बड़ा समाज जो है कांग्रेस पार्टी की तरफ उसका झुकाव है, लेकिन यकीनन हम ये नहीं कह सकते कि कांग्रेस पार्टी के लिए लिंगायतों का बड़ा हिस्सा टूट कर आ गया है। मैं आज की तारीख में कम से कम जो मुझे फीडबैक है, मैं ऐसा दावा नहीं कर सकता अपने विश्लेषण में। लेकिन लिंगायतों में अगर थोड़ा भी पहले के मुकाबले ज़्यादा विभाजन हुआ तो बीजेपी के लिए बहुत मुश्किलें बढ़ जाएंगी। हालांकि वो बार-बार दावा कर रही है कि भाई हमारा जो मौजूदा मुख्यमंत्री है वो भी तो लिंगाय, लिंगायत है। अब पता नहीं इस जवाब का कितना असर होगा। दूसरा जो वोकलिंगा, लिंग, ये मैंने लिंगायत के बारे में मैं कह रहा था। दूसरा जो वोकलिंगा समाज है, जेडीएस इसका सबसे प्रिफर्ड ऑर्गेनाइजेशन रहा है, सबसे वरीयता उसको देता रहा है ये समाज। एसडी देवगौड़ा स्वयं एक वोकलिंगा समाज से आने वाले व्यक्ति हैं, लेकिन वोकलिंगा में डी शिवकुमार, जो डी के शिवकुमार जो प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष हैं और वो भी मुख्यमंत्री पद के एक दावेदार हैं, वो स्वयं इस समाज से आते हैं। लेकिन आज की तारीख में भी एस डी देवगौड़ा का वोकलिंगा समाजों पर ज़्यादा असर है। एक जमाने में जैसे आपने देखा होगा चौधरी चरण सिंह जी के पुत्र अजित सिंह, जो राजनीतिक तौर पे उतने ताकतवर नेता नहीं थे, लेकिन जाट समाज में उनकी बहुत पैठ थी।
पश्चिम उत्तर प्रदेश में। उसी तरह से देवीलाल जी बहुत बड़े नेता थे, लेकिन उनके जो पुत्र और पौत्र हैं उनकी उतनी पकड़ नहीं थी, लेकिन फिर भी उनका एक दबदबा जाट समाज में बरकरार दिखता है या या कहीं ना कहीं लगता है कि वो उस समाज में अभी भी नंबर वन पार्टी हैं। ठीक उसी तरह से आज की तारीख में अजित सिंह के जो पुत्र हैं जयंत चौधरी, वो भी जाट समाज में काफ़ी पॉपुलर अब हैं, कम से कम अपने पिता से तो ज़्यादा पॉपुलर होते दिख रहे हैं। ठीक उसी तरह से वोकलिंगा समाज भी उसी तरह का समाज है, खेतिहर समाज है, काफ़ी दबंग भी है, कई जगह बहुत समृद्ध है और बीच का मध्य वर्ग भी है उसमें। तो ये जो समाज है इस बार कांग्रेस की तरफ भी मुखातिब है, क्योंकि वो किसी कीमत पर बीजेपी की सरकार नहीं चाहता है। इसमें अगर मेजर विभाजन हुआ तो कांग्रेस के बल्ले बल्ले। और तीसरा जो समाज है दोस्तों, पिछड़ा समाज, ओबीसी जिसे कहते हैं, उसी समाज से आते हैं सिद्दारमैया, जो कांग्रेस पार्टी के मुख्यमंत्री पद के प्रमुख दावेदार हैं। इस समाज में निस्संदेह भारतीय जनता पार्टी और जेडीएस के मुकाबले कांग्रेस का बहुत ज्यादा कांग्रेस का प्रभाव है और कांग्रेस को ओबीसी सर्वाधिक प्रेफरेंस की पार्टी आज मान रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं। रही बात दलित और मुसलमान की, इस वर्ग में मुसलमान निश्चित रूप से बीजेपी के साथ नहीं जाएगा और न जा रहा है, लेकिन दलित समाज में दो हिस्से हैं। एक जो माना जाता है, हालाँकि देश में अस्पृश्यता का निवारण हो चुका है, खात्मा किया जा चुका है, लेकिन जो एक पुरानी श्रेणी रही है दलितों की अस्पृश्य अछूत किस्म के, वो पूरी तरह कांग्रेस के साथ हैं। लेकिन जो आ, बाद के दिनों में दलित समाज में लाए गए समाज हैं, वो समाज जो हैं उन समाजों में बीजेपी की पकड़ बरकरार है, ऐसा माना जा रहा है। और बिल्कुल आखिर में चलते चलते दोस्तों मैं आपको बताऊँ कि अगर देखा जाए तो सर्वे करने वाले जो लोग हैं वो ज़्यादातर कांग्रेस को ही प्राथमिकता दे रहे हैं कि कांग्रेस की बहुत अच्छी पकड़ है, वो बढ़त बनाए हुए है। लेकिन अभी तमाम जो सर्वे आ रहे हैं कब पलट जाएं कोई ठिकाना नहीं, क्योंकि ये सर्वे जो हैं वो साइंटिफिक उतने नहीं होते हैं जितने टैक्टिकल होते हैं। इसमें ज़्यादातर जो मतदाता हैं उनका मानस बनाने के लिए ये ये सर्वे किए जाते हैं, लेकिन कई बार मजबूरी होती है तो उसी के हिसाब से वो अपने अपने फाइंडिंग्स देते हैं। लेकिन एक संस्थागत तौर पे अगर सर्वे देखा जाए तो अपने देश में सीएसडीएस लोकनीति का सर्वे ज़्यादा बेहतर माना जाता रहा है। एनडीटीवी ने लोकनीति सीएसडीएस के साथ जो सर्वे किया है उसकी फाइंडिंग बहुत दिलचस्प है। और बिल्कुल आखिर में मैं वही आपके सामने रखते हुए अपनी बात खत्म करूंगा कि उसके मुताबिक सिद्दारमैया जो कांग्रेस के कैंडिडेट हैं, मुख्यमंत्री के डिक्लेयर्ड कैंडिडेट नहीं है, लेकिन माना जा रहा है कि वो बड़े दावेदार हैं, उनको प्रदेश में 40 फीसदी लोग मुख्यमंत्री पद के लिए प्रीफर कर रहे हैं, ये सर्वे बता रहा है, वो भी सीएसडीएस का। दूसरी बात कि 22 परसेंट ही मौजूदा मुख्यमंत्री बीजेपी के मुंबई को प्रीफर कर रहे हैं, 15 परसेंट कुमारस्वामी को कर रहे हैं जो कि जेडीएस के हैं और 12 परसेंट येदियुरप्पा को कर रहे हैं जो चुनाव लड़ ही नहीं रहे हैं, और 5 परसेंट डी के शिव कुमार को कर रहे हैं प्रीफर। तो ये बहुत दिलचस्प बात है। और लेकिन बीजेपी सरकार के लिए या बीजेपी पार्टी के लिए एक बहुत दुखद बात है कि इस सर्वे के मुताबिक 59 परसेंट जो करप्शन के मामले में बदनाम पार्टी है, 59 परसेंट हिस्सा जो है वो भारतीय जनता पार्टी का है। भारतीय जनता पार्टी उसको बहुत ज्यादा लोग करप्ट पार्टी के तौर पे देख रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये एनडीटीवी लोकनीति सीएसडीएस का सर्वे कर रहा है। तो दोस्तों, इस पूरे जो जो मैंने आपके सामने तथ्य रखने की कोशिश की उसकी रोशनी में अब देखना यह है कि 10 तारीख का जो मतदान किस प्रकार होता है, उसके पहले क्या-क्या उलटफेर होते हैं, जो माहौल को एक खास ढंग से लोकतांत्रिक ढंग से मतदान हो, इससे डिरेल करने की कोशिश की जा रही है। सामाजिक विभाजन, सांप्रदायिक विभाजन की जो नीति अख्तियार की जा रही है वो किस लेवल तक जाती है, चुनाव आयोग अपनी निष्क्रियता कितने दिनों तक और किस सीमा तक बनाए रखता है, इन तमाम चीज़ों पर निर्भर करेगा मतदान। और देखिए 10 तारीख को मतदान कैसा होता है और 13 तारीख को नतीजा, नतीजे का इंतजार कीजिए। तब तक नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।